नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SHIKSHA SAKHA पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा नौ नैतिक शिक्षा का पाठ सत्रह। पाठ का नाम है काक और हंस। इस पाठ वीडियो में हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास और सार करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको पाठ सोलह माता का आदर्श पाठ का सार और प्रश्न अभ्यास करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। किसी समुद्र तटवर्ती राज्य में एक वैश्य रहता था। वह दयालु और दानपरायण था। उसके पुत्र अल्पवयस्क थे। वे प्रतिदिन एक काक को अपना झूठा भोजन दिया करते थे। उनके झूठे भोजन को पाकर वह काक हष्ट पुष्ट हो गया। वह गर्वित होकर अपने सजातियों को अपमानित करने लगा। एक बार मानस सरोवरी वासी तीव्र गति वाले कुछ हंस समुद्र तट पर आए। तब काक ने एक हंस के साथ उड़ान भरने की बाजी लगाई। इस पर सारे हंसों ने हँसी उड़ाते हुए उस काक से कहा, हम मान सरोवर वासी हंस हैं और सर्वत्र उड़ते रहते हैं। तुम काक होकर हमें क्यों चुनौती देते हो? हंसों की बात सुनकर काक ने उनकी निंदा की और अपनी प्रशंसा करते हुए बोला, मैं एक सौ एक प्रकार की उड़ानें भरता हूँ। उनमें से प्रत्येक उड़ान शत योजन की होती है। मेरी उड़ानें अद्भुत होती हैं, यथा ऊँचा उड़ना, नीचा उड़ना, चारों ओर उड़ना तथा तिरछा उड़ना आदि। जब मैं तुम्हें ये सब गतियाँ दिखाऊँगा तब तुम मेरी शक्ति पर विश्वास करोगे। तुम बताओ कि मैं कौन सी उड़ान भरूं? तब हंस ने हंसकर कहा, काक, तुम अवश्य ही सौ से अधिक प्रकार की उड़ानें भर सकते हो, किंतु मैं एक ही प्रकार की उड़ान में दक्ष हूँ। तुम्हें जो उड़ान उचित लगे उसी से उड़ो। यह सुनकर वहाँ उपस्थित अन्य काक कहने लगे, यह हंस एक ही उड़ान से सौ प्रकार की उड़ानों को कैसे जीत सकता है? तब काक और हंस स्पर्धा करते हुए उड़ने लगे। काक अलग अलग प्रकार की उड़ानों से दर्शकों को चकित करने लगा। हंस अपनी एक ही प्रकार की मृदुल गति से उड़ता रहा। काक की तुलना में उसकी गति अति मंद थी। यह देखकर अन्य काक हंसों का तिरस्कार करने लगे। देखो, हंस काक से पिछड़ता जा रहा है। यह सुनकर हंस ने उत्तरोत्तर वेग बढ़ाते हुए उड़ना आरंभ किया। काक थकावट महसूस कर रहा था। उसे विश्राम के लिए कोई वृक्ष या द्वीप दिखाई नहीं दे रहा था। घबराकर वह सोचने लगा कि मैं थककर कहीं समुद्र में ही न गिर जाऊँ। अंततः वह हंस के पास गया। तब हंस ने देखा कि काक समुद्र जल में गिरने वाला ही है, तो उसे बचा लेने के उद्देश्य से उसने कहा, बंधु, तुमने अपनी अनेक प्रकार की उड़ानों का बखान करते समय अपनी इस गुप्त उड़ान का जिक्र नहीं किया। इस समय तुम किस उड़ान से उड़ रहे हो? तुम्हारी चोंच और पंख तो जल का स्पर्श कर रहे हैं।
तब काक बोला, भाई हंस, हम तो काक हैं, व्यर्थ काँव काँव करते रहते हैं। इस समय मेरे प्राण तुम्हारे अधीन हैं, तुम मुझे तट पर ले चलो। ऐसा कहकर वह जल में गिर पड़ा। यह देखकर हंस ने कहा, विविध प्रकार की उड़ानों में दक्ष होकर भी तुम समुद्र में कैसे गिर गए? काक ने उत्तर दिया, झूठे अन्न का भक्षण करते करते मेरा मन विचलित हो गया था और मैं स्वयं को गरुड़ के समान मानने लगा था। सजातीय काकों तथा अन्य पक्षियों का अपमान भी करता था, किंतु अब मैं तुम्हारी शरण में हूँ। तुम मुझे किसी द्वीप या तट पर पहुँचा दो। यदि मैं जीवित रहा तो भविष्य में किसी का अपमान नहीं करूँगा। ऐसा कहकर वह अचेत सा होकर जल में डूबने लगा। हंस को उस पर दया आ गई। उसने पंजों से पकड़कर काक को अपनी पीठ पर लाद लिया और उसे लेकर उसी स्थान पर लौटा जहाँ से वे दोनों प्रतिस्पर्धा करते हुए उड़े थे। वहाँ जाकर उसने काक को धैर्य बंधाया और स्वयं उड़कर दूर देश को चला गया। अब हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। प्रश्न एक, जैसा खाएँगे अन्न वैसा बनेगा मन। काक के संदर्भ में इस उक्ति की पुष्टि करो। उत्तर, काक वैश्य का झूठा खाना खाकर हष्ट पुष्ट हो गया था। वह झूठे खाकर भी अपने साथियों का अपमान किया करता था, उनको कमजोर बताया करता था। काक ने जैसा अन्न खाया था उसका मन भी वैसा ही हो गया था। प्रश्न दो, किस भय के वशीभूत होकर काक को अपनी गलती स्वीकार करनी पड़ी? उत्तर है, डूबने के भय से। प्रश्न तीन, इस कहानी से हमें क्या संदेश मिलता है, अपने शब्दों में लिखो। उत्तर, इस कहानी से हमें संदेश मिलता है कि हमें दूसरों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। प्रश्न चार, थोथा चना बाजे घना उक्ति पर अपने विचार व्यक्त करो। उत्तर, जब कोई व्यक्ति कमजोर होता है लेकिन वह अपनी ताकत का बखान करने से बाज नहीं आता तो उसी पर यह उक्ति बनती है, थोथा चना बाजे घना। प्रश्न पाँच, कहानी के अंत में हंस की भूमिका नेकी कर कुएँ में डालने वाले की रही, कैसे? उत्तर, हंस को काक पर दया आ गई। उसने पंजों से पकड़कर काक को अपनी पीठ पर लाद लिया और उसे लेकर उसी स्थान पर लौटा जहाँ से वे दोनों प्रतिस्पर्धा करते हुए उड़े थे। वहाँ जाकर उसने काक को धैर्य बंधाया और स्वयं उड़कर दूर देश को चला गया। हंस ने यहाँ नेकी कर कुएँ में डालने वाली भूमिका निभाई थी। प्रश्न छः, अपना कोई अनुभव बताओ जब आपने अपनी गलती के लिए पश्चाताप किया हो। यह कार्य छात्र स्वयं करेंगे। प्रश्न सात, यदि काक के स्थान पर आप होते तो हंस के साथ प्रतिस्पर्धा में आपकी क्या भूमिका होती? उत्तर, यदि काक के स्थान पर मैं होता तो मैं हंस से प्रतिस्पर्धा नहीं करता। प्रश्न आठ, प्रशंसा का महत्व तब ही है जब वह किसी अन्य के द्वारा की जाए। आत्म प्रशंसा प्राय महत्वहीन होती है। इस संदर्भ में अध्यापक कक्षा में चर्चा कराएँ। उत्तर, अगर आप अपने खुद की प्रशंसा करते हैं तो आपको लगने लग जाता है कि आपसे सुंदर और शक्तिशाली कोई भी नहीं है, लेकिन जब आपका वास्तविकता से सामना होता है तब आपको गहरा आघात पहुँचता है।
इसलिए प्रशंसा का महत्व तभी होता है जब वह किसी दूसरे के द्वारा की जाए। तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ अठारह, अपने मित्र बने शत्रु नहीं पाठ का सार और प्रश्न अभ्यास करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.